नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली Transparency International के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत हाईएस्ट नंबर पर है in terms of corruption in Asia. जी हां, यहां पर याद रखिएगा, स्पेसिफिकली हम Asia के टर्म्स में बात कर रहे हैं क्योंकि ये जो रिपोर्ट है वो अलग-अलग रीजन्स में डिवाइड किया गया है। मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आप यहां पर न्यूज में भी देख सकते हो, India has highest bribery rate in Asia, Transparency International. तो हम दोस्तों इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं इस पूरे रिपोर्ट में क्या कही गई हैं, भारत को लेकर सोल्यूशन क्या बताया गया है, मेन प्रॉब्लम क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो एक ग्लोबल सिविल सोसाइटी है, ध्यान रखिएगा एनजीओ है, आपके एग्जाम में आ सकता है। Transparency International क्या है, ये एक तरह का एनजीओ है जो कि corruption वगैरह से रिलेटेड जो चीजें होती हैं, ट्रांसपेरेंसी से रिलेटेड जो चीजें हैं होती हैं गवर्नेंस के अंदर, उसके ऊपर ये रिसर्च करता रहता है। तो यहां पर आप देखोगे कि इनके द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया गया, इसका नाम क्या है, global corruption barometer. तो आपके एग्जाम में आ सकता है कि recently global corruption barometer news में था, ये किसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है, तो ये किया जाता है Transparency International के द्वारा। तो जो लेटेस्ट रिपोर्ट आया है उसमें यह बताया गया है कि India has the highest rate of bribery and use of personal link. Bribery तो आपको पता ही होगा, आप सबने फेस किया होगा, मैंने भी फेस किया है। तो इस तरह की चीजें तो कॉमन है ही है भारत में। इसके अलावा आपको पता होगा कि पर्सनल लिंक का काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। हमारे जो रिलेटिव्स होते हैं, हम जिनको जानने वाले होते हैं, तो उनसे हम फोन कहलवा कर और कहते हैं कि ये हमारा काम हो जाए, तो इसी को पर्सनल लिंक कहा जा रहा है। तो दोनों के मामले में भारत का जो नंबर है वो हाईएस्ट है पूरे Asia के अंदर। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि ये जो पर्टिकुलर इंडेक्स है, ये जो पर्टिकुलर रिपोर्ट है, इसको अलग-अलग रीजन्स में डिवाइड किया गया है, जैसे अफ्रीका का, Asia पैसिफिक, ग्लोबल, यहाँ पर यूरोप एंड सेंट्रल Asia. तो यहाँ पर आप देखोगे दोस्तों तो Asia पैसिफिक के अंदर ये जो Asia वाला रिपोर्ट है, हम स्पेसिफिकली इसकी बात कर रहे हैं, इसके अंदर टोटल 17 नेशंस को काउंट किया गया है। ध्यान रखिएगा, टोटल 17 देशों को लिया गया है और करीब 20,000 लोगों से यहां पर सर्वे किया गया था। जो अलग-अलग पब्लिक सर्विसेज होती हैं, जैसे कि पुलिस सर्विस हो गया, कोर्ट्स हो गए, पब्लिक हॉस्पिटल, यहां पर जो आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स के लिए प्रोक्योरमेंट किया जाता है, यूटिलिटीज हो गई, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, तो इस तरह की चीजों में यहां पर ये जो सर्वे है उसने किया है 6 पब्लिक सर्विसेज से और 20,000 लोगों से यहां पर पूछा गया है। ये कंडक्ट कराया गया था जून से सितंबर के महीने में इसी साल, और उनसे पूछा गया कि पिछले एक साल में आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है corruption को लेकर, और इसके हिसाब से ये पूरी रिपोर्ट बनाई गई है। तो यहां पर सबसे पहली चीज हमें यह देखने को मिलता है दोस्तों कि पूरे Asia के अंदर जब पूछा गया कि सबसे ज्यादा corruption किधर देखने को मिलता है, सबसे ज्यादा bribery जो है वो लोग किसको देते हैं, घूस किसको दिया जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है सबसे पहला नंबर तो पुलिस का ही यहाँ पर आना है। और आप देख सकते हो करीब 23% को लगता है कि यहाँ पर पुलिस को सबसे ज्यादा ब्राइबरी देनी पड़ती है। उसके बाद नंबर आता है कोर्ट्स का। फिर आइडेंटिटी जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें भी निकालने में, जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स हो गए, उसको प्रोक्योर करने में भी यहाँ पर घूस देना पड़ता है। स्कूल्स के अंदर, यूटिलिटीज के अंदर, हॉस्पिटल्स में, मतलब कि corruption आप कह सकते हो कि हमारे जीवन के हर एक पहलू के अंदर है। ये तो ओवरऑल हम Asia की बात कर रहे हैं और यहां पर आप देख सकते हो कि भारत का कितना परसेंटेज है। यहां पर आप देख पाओगे कि India has the highest overall bribery rate, 39% Bharat को मिला है। जो हम पर्सनल कनेक्शन यूज करते हैं काम करवाने में, उसमें 46% का यहां पर आंकड़ा है। उसके बाद नंबर आता है इंडोनेशिया, चाइना और बाकी देशों का। यहां पर आप अच्छे से देख पाएंगे कि भारत का 39% है, सबसे हाईएस्ट है पूरे Asia के अंदर। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कंबोडिया है 37%, इंडोनेशिया 30%, मतलब कि पूरे Asia में। इनफैक्ट मैं बता दूं कि पाकिस्तान का आंकड़ा यहां पर जारी नहीं किया गया था, तो let's see कि पाकिस्तान का तो नहीं है, लेकिन बाकी ये जो 17 देश हैं उसमें भारत का सबसे पहला स्थान है। अगर हम भारत के पर्सपेक्टिव से स्पेसिफिकली बात करें तो यहां पर यह पूछा गया कि जब भी आप यहां पर कोई सर्विस लेने जाते हो, किसी के कांटेक्ट में आते हो, तो कितनी बार आपको घूस देना पड़ा है। तो यहां पर आप देख सकते हो कि ऑफ the people, जितने लोगों से सर्वे किया गया था भारत में, जो जो लोग पुलिस के कांटेक्ट में आए थे, तो आप सोचिए जितने भी लोग पुलिस के कांटेक्ट में आते हैं उसमें से 42% लोग घूस देते हैं। जस्ट इमेजिन करके आप देखो कि मतलब हर, हर दो में से एक पर्सन को यहां पर घूस देना पड़ता है जब भी वो पुलिस के साथ मिलता है। तो ये एक सबसे बड़ा चिंताजनक बात है। इसके अलावा सिर्फ यही नहीं, आपको पता है कि जो गवर्नमेंट ऑफिसेज होते हैं, जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हमें लेना पड़ता है, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस हो, बर्थ सर्टिफिकेट हो, कोई भी चीजें हो, यहां पर उसके लिए भी हमें 41% यहां पर बोला गया है कि घूस देना पड़ता है, तब जाकर हमारा ये काम होता है। और यूज ऑफ पर्सनल कनेक्शन आप देख सकते हो कि पुलिस के केस में लोगों ने 39% लोगों ने अपने पर्सनल कनेक्शन का यूज किया, आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स निकलवाने के लिए 42% लोगों ने अपना कनेक्शन यूज किया। इसके अलावा कोर्ट के अंदर भी, जी हाँ, ये भी एक चौंकाने वाला है कि कोर्ट में भी 38% लोगों ने अपना पर्सनल कनेक्शन यूज किया है ताकि उनका काम हो जाए। इसके अलावा यहां पर आप देख पाओगे कि 50% लोगों ने जो ब्राइब दिया था उनसे जब पूछा गया तो पता चला कि उनको ब्राइब देने के लिए बोला गया था। मतलब कि अगर सपोज पुलिस के कांटेक्ट में आ रहे हो तो पुलिस खुद कह रही है कि आप हमें ये चालान के बजाय आप 100 रुपया दे दो, आपका काम बन जाएगा। तो इस तरह से 50% लोगों का कहना था कि उनसे खुद बोला गया ब्राइब देने के लिए। इनफैक्ट 32% लोगों का कहना था कि अगर वो पर्सनल कनेक्शन का यूज नहीं करते तो उनका काम ही नहीं हो पाता। तो ये एक थोड़ा सा चिंताजनक यहां पर बात है। इसके अलावा government corruption को लेकर सबसे ज्यादा यहां पर प्रेशर दिया गया है, जो फोकस है वो है। यहां पर आप देख सकते हो थ्री क्वार्टर मतलब थ्री फोर्थ ऑफ लोगों को लगता है, 75% लोगों को लगता है कि government corruption सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है। यहां पर 1 in 5 people paying bribe when accessing public services, जितने भी लोग पब्लिक सर्विस यूज करते हैं उसमें से 20% आप कह सकते हो 1/5 लोग यहां पर जो है ब्राइब पे करते हैं तब जाकर उनका काम होता है। 38% people think corruption has seen an increase, मतलब पिछले 12 महीनों में, एक साल में कितने लोगों को लगता है कि जो corruption है वो बढ़ा है, तो 38% लोगों को लगता है। 28% को लगता है कि नहीं, corruption लगभग उतना ही है जितना पहले था। और यहां पर आप देख पाओगे कि government corruption के मामले में भारत का तीसरा स्थान है। जी हाँ, ओवरऑल तो मैंने आपको बताया भारत का पहला स्थान है, लेकिन गवर्नमेंट परसेप्शन में आप देख सकते हो कि government corruption के मामले में भारत का चौथा स्थान है। सबसे ज्यादा government corruption लोगों को लगता है इंडोनेशिया में है, फिर ताइवान, मालदीव्स, उसके बाद भारत और थाईलैंड यहां पर आप देख पाओगे। इनफैक्ट यहां पर इंस्टीट्यूशंस को लेकर भी क्वेश्चंस पूछे गए थे कि कौन से इंस्टीट्यूशन में आपको corruption सबसे ज्यादा लगता है। यहां पर आप देख पाओगे जो लोकल गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं और जो पुलिस है वहां पर corruption का केस सबसे ज्यादा है। उसके अलावा यहां पर लोगों को लगता है कि जो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस है, इसके अलावा जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, वहां पर भी corruption सबसे ज्यादा है। आर्मी के टर्म्स में यहां पर सबसे कम बोला गया है जस्ट अराउंड 10%, लेकिन आर्मी में भी यहां पर 10% लोगों को लगता है कि corruption प्रॉब्लम है। इसके अलावा जब उनसे पूछा गया कि क्या सरकार corruption को हटाने के लिए फाइट कर रही है, लड़ रही है, काम कर रही है, तो 63% लोगों को भारत के अंदर लगता है कि जी हाँ, यहां पर सरकार जो है काम कर रही है corruption को हटाने के लिए। 34% को लगता है नहीं लग, नहीं कर रही है। इसके अलावा ओवरऑल रैंक की अगर हम बात करें, देखिए ओवरऑल रैंक यूं है दोस्तों, क्योंकि इसमें तो सिर्फ Asia की बात कही गई है, लेकिन अगर आप देखोगे जनवरी में भी Transparency International का एक रिपोर्ट जारी किया गया था, इसका नाम था corruption perception index. ठीक है, ध्यान रखिएगा, अभी हम ग्लोबल बैरोमीटर इंडेक्स की बात कर रहे हैं, लेकिन ये वाला है आपका corruption perception index जो कि जनवरी में लॉन्च किया गया था। इसमें 180 कंट्रीज में भारत का 80th पोजीशन था। ठीक है, ये भी आपका Transparency International के द्वारा ही रिलीज किया गया था। जहां तक रीजन की बात है, क्या क्या रीजन है corruption का, सबसे पहला चीज है जो ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेस है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, स्लो है, मतलब एक फाइल दूसरे टेबल पर जाएगी फिर वहां से वहां जाएगा, तो इसलिए स्लो होने की वजह से corruption के केसेस बढ़ते हैं। रेड टेपिज्म बहुत ज्यादा है, लोगों की एंट्री नहीं हो पाती है कहीं पर भी, एलिटिज्म देखने को मिलता है। इसके अलावा जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है जानबूझ के वो इम्प्रिसाइज है, मतलब कि परफेक्ट नहीं है। अगर आप रूल्स एंड रेगुलेशन देखोगे तो उसमें घुमा घुमा के बातें लिखी हुई हैं, अगर क्लियर कट नहीं है कि इस पर्सन को ये करना है और ऐसे ये करना है, तो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क यहां पर दिक्कत करता है। इसके अलावा यहां पर यह भी बोला गया है कि force people to seek alternate solution, इन सारी चीजों की वजह से लोग जो हैं पर्सनल लिंक का इस्तेमाल करते हैं और corruption के केसेस बढ़ते हैं। इसके अलावा लास्ट में सोल्यूशन की जहां तक बात है कि बोला गया है कि नेशनल लेवल पर और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को मिलकर यहां पर जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस है उसको सुधारने की जरूरत है, तभी जाकर corruption कम हो सकता है। यहां पर जो bribery और नेपोटिज्म है उसमें प्रिवेंटिव मेजर्स लाने की आवश्यकता है कि किसी प्रकार से उसको रोक सकें। इसके अलावा ये भी बोला जाता है कि हमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहिए, जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं उसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, यूज़र फ्रेंडली बनाना चाहिए, ताकि ज़्यादातर पब्लिक सर्विसेज लोगों को फेस टू फेस ना आना पड़े ऑफिशियल्स के साथ। जितना ज़्यादा फेस टू फेस आएंगे उतना corruption बढ़ेगा, अगर चीज़ें ऑनलाइन रहेंगी ज़्यादातर तो corruption कम हो सकता है। तो यहाँ पर यह सोल्यूशन बताया जा रहा है। बट I hope दोस्तों इस पूरे वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा, जहां जहां जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको बता दिया है Transparency International के द्वारा ये जो इंडेक्स है। इसके अलावा जाने से पहले मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, क्या आप मुझे बता सकते हो कि यहां पर ये जो चार रिपोर्ट मैंने लिखे हैं इसमें से कौन सा रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश नहीं किया जाता है? इसमें से तीन किया जाता है, एक नहीं किया जाता है, वो कौन सा है क्या आप बता सकते हो? और इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप वहां पर प्ले कर सकते हो। अ, अगर आप, अ, मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.